नमस्कार आप सब का स्वागत है धर्मेंद्र और अमिताब बच्चन की फिल्म शोले के सभी किरदारों को याद किया जाता है ठीक वैसे ही पिछले किस महीने से दर्शक बाहुबली के किरदार को याद कर रहे हैं बाहुबली अम्रेंद्र, भलाल देव, माहेश्मती, कटपपा, शिवगामी जैसे भी किरदार इतिहास में अमर होने के लिए तयार है बच्चा बच्चा कहता है कि कटपपा ने बाहुबली को क्यों मारा इनहीं में से एक किरदार बॉलिवूड की फेमस अभिनेत्री, श्री देवी को ओफर हुआ था पर बात तो नहीं बन पाई आपको हमारी बातों पर यकीन करना होगा, क्योंकि खबर पूरी पकी है हम बात कर रहे हैं फिल्म बाहुबली के प्रमो किरदार शिवगामी की इस रोल के लिए पहले बॉलिवूड एक ट्रेस श्री देवी को अप्रोच किया गया था पर बात पैसे पर आकर अटक गई एसस राजा मौली ने श्री देवी से जाकर इस किरदार के लिए बात की थी श्री देवी को ये रोल और कहानी बेहत पसंद भी आई थी पर श्री देवी ने इतनी बड़ी फीस की डिमांड कर दी जो बजट के बाहर थी फिर होना क्या था बात नहीं बनी श्री देवी के ना कहने के बाद श्री गामी का रोल साउत की एक ट्रेस राम्या कृष्णनन को मिला जिन्होंने इस किरदार में जान डाल दी बाहु बली की जगे श्री देवी ने साउत की फिल्म पुली मूवी को चुना जो की बॉक्स ओफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई अब आप ही सोचिए अगर श्री गामी का किरदार श्री देवी ने निभाया होता तो फिल्म कैसी बनती खिर छोड़िए जो होता है अच्छे के लिए ही होता है